Hello friends, good morning I hope आप सर्व लेटर्स अल्भाविट्स को प्रोपर लाइन में लिखना सीखर होंगे So, today we will discuss on the new topic which is Letter and Word Spacing Okay, means letter और word के बीच में कितना space होना चाहिए इसके बारे में हाँ discuss करेंगे Okay, let's start First is space between letters Okay, means letters के बीच में कितना space होना चाहिए और कितना नहीं होना चाहिए Okay, so first is not too close Means हमें letters इतने पास में भी नहीं रखने चाहिए कि छिछी बन चाहिए Okay, means देखो यहां पे like this यह कितना close लिखा हुआ है ना Too close, बहुत ही पास पास में लिखा हुआ है हमें इस तरह नहीं रिखना है Okay, next one is not too far apart Means एक letters से कुछ ज्यादा ही रूर नहीं रिखना चाहिए Okay, means like this देखो यहां पे 2, D, O, O के बीच में रिखना gap रिखना gap रिखना gap भी नहीं होना चाहिए Okay, next is space of a pencil point between letters Means letters, alphabet की बीच में कितना gap होना चाहिए Okay, तो आपकी जो penalty ले उसका जो point है उसके जितना आपको बीच में gap रिखना है Okay, not like this जिसने को यहां पी letter words सब mix हो गएने हैं तो कैसा खिचड़ी ज़सा लग रहा है Okay, so हमें इस तरह write down नहीं करना है यह write down करने का proper way नहीं है Okay, next one is space between words means अब words के बीच में हमें कितनी space रखनी है और कितनी नहीं रखनी है तो यहां पर जो first है So just write means देखो यहां पर letters के बीच में letters के बीच में एक game है छुटा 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 Okay, किसके according है? Pencil के point के according Okay, तो यहां पर हमें pencil के point के according है आप पर क्या रहना है? Gap रखना है? Okay, next is space of a pencil between words means अब ही तब हम letters के बीच में pencil के point इतनाgame rawningना है and 2 letters or 2 words के बीच में pencil इतना game रखना है तो यह था लेटर और बर्ड के बीच में स्पेस कितनी होनी चाहिए और कितनी नहीं होनी चाहिए आयोप आपको यह समझ में आया होगा आपको इससे अपनी नौर्टूप में राइट डाउन करना है सेम एस ओके